क्या कहती है आपकी राशि? जानिए अपनी कुंडली एवं राशियों का पूर्ण विश्लेषण आचार्य चंदन शांडिल्य जी से। क्या कहती है आपकी राशि? जानिए अपनी कुंडली एवं राशियों का पूर्ण विश्लेषण आचार्य चंदन शांडिल्य जी से।
गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वर। गुरु साक्षात् परं ब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः।
नमस्कार दर्शकों, मैं पंडित चंदन सांडिल प्रतिदिन की तरह एक बार फिर से स्वागत करते हैं आप सभी के अपने एवं बेहद ही खास लोकप्रिय कार्यक्रम kundli darshan में। और आज इस कार्यक्रम में बात करेंगे 21 नवंबर 2018 को इस जगह चुपचाप जला दें 14 दिए और आप हो जाएंगे मालामाल। जी हाँ, इस कार्यक्रम में इन्हीं बातों पर बात करेंगे। दर्शकों, आज कार्तिक शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी तिथि और बुधवार का दिन है, लेकिन त्रयोदशी तिथि आज दोपहर दो बजकर सात मिनट तक ही रहने वाली है। उसके बाद चतुर्दशी तिथि लग जाएगी। कार्तिक शुक्ल पक्ष की चतुर्दशी को वैकुण्ठ चतुर्दशी के रूप से भी मनाया जाता है। अतः आज वैकुण्ठ चतुर्दशी व्रत है और इसे वैकुंठ चौदस के नाम से भी जाना जाता है। आज के दिन भगवान शिव और विष्णु जी की विधिवत रूप से पूजा अर्चना की जाती है और साथ ही आज के दिन काशी विश्वनाथ प्रतिष्ठा दिवस भी है। आज के दिन नर्मदेश्वर शिवलिंग को तुलसी अर्पित की जाती है। आज के दिन वाराणसी के प्रसिद्ध मणिकर्णिका घाट पर स्नान का भी अपना विशेष महत्व है। आज वैकुण्ठ चतुर्दशी के दिन सुबह के समय भगवान शंकर की विधिपूर्वक पूजा करनी चाहिए और साथ ही भगवान विष्णु की पूजा भी पूरे विधि विधान से करनी चाहिए। दरअसल चतुर्मास के दौरान भगवान विष्णु अपना सारा कार्यभार भगवान शंकर को सौंपकर गहरी निंद्रा में क्षीर सागर में सोने चले जाते हैं और चार महीनों के बाद देवउठनी एकादशी के दिन भगवान विष्णु अपने नींद से जागते हैं और फिर वैकुण्ठ चतुर्दशी के दिन इनका विशेष रूप से पूजन किया जाता है और इस दिन भगवान विष्णु और भगवान शंकर की पूजन करते हैं।
खास करके चूंकि इन दिनों में भगवान शिव भगवान विष्णु के सभी कार्य को संभालते हैं, तो भगवान विष्णु स्वयं भगवान शिव को भी पूजते हैं। आज के दिन विशेष रूप से काशी में बाबा विश्वनाथ का पंचोपचार विधि से पूजन किया जाता है और उनकी महाआरती भी की जाती है। इसलिए आज का दिन अत्यंत ही पावन दिन है। और आज के दिन आप तारों की छांव में सरोवर या अर्थात की नदी, तालाब के तट पे चौदह दीपक जला दें। यह जलाने की परंपरा प्राचीन काल से है। इस प्रकार से यदि आप चौदह दीपक जलाते हैं और वहाँ पर भगवान विष्णु और भगवान शिव की पूजा करते हैं तो आपके घर में सुख समृद्धि का वास होता है, कभी भी धन की कमी नहीं होती है और यहाँ तक कि आपको मृत्यु उपरांत भी वैकुंठ लोक की प्राप्ति होती है। श्री हरि के चरणों में आपको जाने का सौभाग्य प्राप्त होता है। आज के दिन के बारे में एक सबसे बड़ी खासियत है कि अगर आप सच्चे मन से चौदह दीपक नदी के पास या तालाब के पास जलाते हैं तो निश्चित रूप से आपको लाभ मिलेगा। इसके बारे में एक कथा भी प्रचलित है। एक बार श्री हरि विष्णु देवाधिदेव महादेव का पूजन करने काशी पधारे थे। वहां विष्णु जी मणिकर्णिका घाट पर स्नान करने लगे। फिर उन्होंने एक हजार स्वर्ण कमल पुष्पों से भगवान विश्वनाथ के पूजन का संकल्प लिया, परंतु जब वह पूजा करने को चले तो महादेव ने उनकी परीक्षा लेने के लिए एक पुष्प कम कर दिए। यह देखकर श्री हरि ने अपने नेत्रों को कमल मानकर चढ़ाने की इच्छा प्रकट की। वह ऐसा करने ही चले कि महादेव स्वयं प्रकट हो गए। फिर महादेव बोले, हे हरि, तुम्हारे सामने मेरा दूसरा कोई भक्त नहीं है, इसलिए आज से कार्तिक मास शुक्ल पक्ष की यह चतुर्थी अब वैकुण्ठ चतुर्दशी कहलाएगी। इस दिन जो मनुष्य भक्तिपूर्वक पहले आपका पूजन करेगा वो वैकुंठ को प्राप्त होगा और वैकुंठ लोक को स्वर्ग लोक से भी ऊपर माना जाता है। इस प्रकार कार्तिक शुक्ल पक्ष के दिन भगवान विष्णु और भगवान शिव की पूजा एक साथ की जाती है। तो दर्शकों, आपने देखा इस दिन मैं आपको चौदह दीपक जलाने क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि एक हज़ार संभव नहीं है, लेकिन शास्त्रों में चूंकि ये चौदस है तो वैकुण्ठ चतुर्दशी में आप चौदह दीपक जला के अपने जीवन में सुख समृद्धि प्राप्त कर सकते हैं। फिर मुलाकात होगी अगले कार्यक्रम में, तब तक के लिए नमस्कार, जय माता दी, राधे राधे।
क्या कहती है आपकी राशि? जानिए अपनी कुंडली एवं राशियों का पूर्ण विश्लेषण आचार्य चंदन शांडिल्य जी से।